लोग पहचानते नहीं है दस साल में भी ये पब्लिक खड़ी, इनसे पूछे जरा चेहरा सांसद जी का कैसा चेहरा, दस साल में चेहरा नहीं देखे होंगे सांसद जी का चेहरा कैसा है।
स्कूल की व्यवस्था ठीक नहीं है, हमारे यहाँ स्कूलों की व्यवस्था ठीक नहीं है, और जो पढ़े लिखे बेरोजगार घूम रहे हैं उनके लिए सर्विस नहीं है।
मोदी सरकार जितनी जल्दी चली आए उतनी अच्छी बात है, क्योंकि इससे बहुत बड़ी तकलीफ है।
हमारे यहाँ Unnao से जो साक्षी महाराज जी सांसद हैं, उन्होंने अनारकली की तरह अपने आप को दस साल में कैद रखा है, जो अपने आप को चुनवा के रखा था। कहीं कोई घटना हो जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, कहीं कोई दुर्घटना हो जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, किसी खेतों में आग लग जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, कहीं बे, गरीब बेटियों की शादी करानी है वहाँ समाजवादी लोग पहुंचते हैं। तो हम लोगों का इनको सिर्फ पगड़ी बांध के घूमने का घूमने के लिए वोट दिया था।
janjwar की चुनावी यात्रा Unnao पहुंच चुकी है और Unnao में जनता से जानेगी कि क्या मूड है, क्या है मूड इस बार चुनाव में लोगों का।
इस बार चुनाव में मूड है, दस साल बाबा को कार्यकाल पब्लिक ने, यहाँ Unnao की पब्लिक ने बनाया सांसद, दस साल का कार्यकाल दे करके उन्होंने दस पैसे का काम नहीं किया, इसलिए अब की परिवर्तन की लहर है, परिवर्तन की दिशा पे पब्लिक की नज़र है कि सांसद बदला जाए।
कौन है सांसद यहाँ से?
सांसद है साक्षी महाराज, डॉक्टर साक्षी महाराज।
तो, तो साक्षी महाराज कुछ काम के नहीं साबित हुए,
दस साल में कोई काम नहीं किया।
आपकी क्या राय है भाई साहब?
हाँ, अन्नू टंडन जिंदाबाद, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद।
हाँ साहब, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद, हाँ, जिताना
उसी को जिताना है। नहीं, लेकिन मौजूदा जो सांसद हैं साक्षी महाराज तो बड़ा नामी आदमी है।
नामी तो है, मतलब यहाँ पर कुछ किया नहीं है।
नामी है लेकिन किसी काम के नहीं।
हाँ,
लोग पहचानते नहीं है दस साल में भी ये पब्लिक खड़ी, इनसे पूछे जरा चेहरा सांसद जी का कैसा चेहरा, दस साल में चेहरा नहीं देखे होंगे सांसद जी का चेहरा कैसा है। मान लीजिए मैं पॉलिटिकल हूँ, मैं तो चिंता हूँ, लेकिन ये पब्लिक नहीं चिंती कि सांसद जी कैसे हैं।
मतलब ये है कि हम लोग परिवर्तन चाहते हैं। जो सांसद है हमारे गांव या ना, ना कोई आदमी से मिला, ना कोई का विकास का काम किया, इसलिए हम लोग परिवर्तन चाहते हैं समाजवादी पार्टी को।
हाँ। क्या माहौल है यहाँ?
माहौल अच्छा है
जी। किस पार्टी के पक्ष में है, क्या राय है आप लोगों की?
अब हम तो सबके साथ हैं, सबका साथ सबका विकास।
सबका साथ सबका विकास मतलब मोदी जी के साथ है?
नहीं, सबका सबके साथ सबके विकास के लिए।
जी जी। कौन सी पार्टी इस बार साक्षी महाराज के काम से खुश हैं आप लोग?
अरे जो सरकार बने वही अच्छा है।
क्या है माहौल इस बार?
माहौल बहुत गर्म है, जैसे समोसा गर्म है, वैसे माहौल Unnao गर्म है।
अच्छा, क्या है साक्षी महाराज?
हाँ। साक्षी महाराज लोधी समाज बहिष्कार कर रहा है। हाँ, पूछ लो नाम, क्या नाम बता दो उनका, पूछ लो नाम।
अच्छा,
सब लोधी आई। हाँ, उक्का मल्ला यादव नाइन, मल्ला जी की तरफ की नाव पार।
हाँ। इस बार मतलब पार अखिलेश यादव।
अन्नू टंडन जिंदाबाद। नौकरी नहीं मिल रही पच्चीस साल तक का, शादी नहीं हुई रही, सोच लो और क्या चाहिए एक नौजवानों को और चाहिए क्या? बेरोजगार आदमी को सहारा चाहिए, नौकरी चाहिए, शादी हो जाएगा, उसका परिवार बच जाएगा। इन्होंने परिवार तोड़ने का काम किया है, परिवार टूट रहे हैं। आज गाँव में सर्वे कर लो जाके।
मतलब महंगाई की वजह से शादी,
महंगाई, बेरोजगारी, अरे महंगाई जब शादी ही नहीं हो रही। ऐसे कोनो आदमी ना जो गाँव में यहाँ जमीन बेच के बिटिया बहन की शादी ना करते हुए पैंतीस तोला जो सोना रहा है सत्तर पचहत्तर हजार होगा, तीन सौ का सिलेंडर का उन कौन बातें बताई बताओ।
हम तो पूछो तो हम बताई।
तो मतलब ये है कि जमीन बेच के बेटियों की शादियां हो रही हैं और और बेरोजगारी भयंकर है।
बिल्कुल सौ में सौ परसेंट। हाँ, बेरोजगारी चरम सीमा है।
देख लो देख लो इस बार माहौल क्या है?
हाँ, माहौल ठीक रही, अन्नू टंडन दिया वोट हम।
अन्नू टंडन देव, ये बताइए कि आ, आ, साक्षी महाराज से क्या समस्या है?
हाँ,
क्या वो काम के नहीं है?
हुआ उन्हें काम की नहीं, हमारा कहना घर साला गिरा पड़ा सब हमारा कौन।
किसी काम के नहीं है,
सरकार दो हजार रुपए देती है, हर घर में चार बच्चे हैं, चार बच्चे स्कूल जाते हैं, पर बच्चे का दस हजार रुपए का खर्चा है। सरकार कहाँ से पूरा करेगी, कितना देगी? और जो किसान जोतता बोता है उसको सब सांड खा जाते हैं। किसान रात में खेती ताकेगा, दिन में मजदूरी क्या करेगा, क्या बच्चों को खिलाएगा, क्या उनको शिक्षा देगा?
तो यानी बदल देनी होगी सरकार ना।
स्कूल की स्कूल की व्यवस्था ठीक नहीं है। हमारे यहाँ स्कूलों की व्यवस्था ठीक नहीं है, और जो पढ़े लिखे बेरोजगार घूम रहे हैं उनके लिए सर्विस नहीं है।
तो इसका मतलब सरकार बदलनी होगी ना।
सरकार बदलेगी तभी तो ये राज चलेगा, सरकार बदलेगी तभी ये राज चलेगा।
ये सरकार निकम्मी है, वो सरकार बदलनी है
जी बिल्कुल सही बात है। कुछ युवाओं,
ये जुमले दिखाना बंद करें योगी जी, ये जुमले देना बंद कर दें।
वो सरकार बदलनी है।
इन जुमलों से काम नहीं चलेगा। जनता जाग गई है, जनता जागरूक है, जनता इस बार वोट से चोट देगी।
क्या राय है चचा अभी की मोदी की सरकार पर?
मोदी सरकार जितनी जल्दी चली आए उतनी अच्छी बात है, क्योंकि इससे बहुत बड़ी तकलीफ, चाहे किसानी की बात हो, चाहे ए, एक बार नहीं अनेकों बातें हैं इसके जो परेशानी किसान उठा रहा है।
हम्म
जब रजैया से कोई मुंह नहीं उठा खोल सकता है, हटा सकता है, उस समय किसानों किसान खेत में पड़ा रहता है, जानवर से है आर हाँ जानवरों से
आवारा जानवर भगाने के लिए। तो एक तरफ बेरोजगार नौजवान परेशान, दूसरी तरफ जानवर परेशान,
जानवर परेशान
तो ये परेशानी देने वाली सरकार बन गई।
अरे सब चीज बेच लेने से बचे
ये बन गए सब कुछ।
का
का,
चाहे रेलवे हो, चाहे रेल
का का
सब रेल रेल हो, बिजली हो, सब सड़क, सब सब प्राइवेट कर देने हैं,
चाहे रेलवे हो, चाहे कोई विभाग हो, बिजली हो, सब तो प्राइवेट कर दिया है। एयरपोर्ट हो, कोई भी हो, हर
हम्म
देश बेच लेने
सब तो बेच दिया था।
क्या क्या कहते हैं? आइए आगे आइए।
कहिए, देश बेच लेने से।
हाँ
और अगर जब सन चौदह में कांग्रेस सरकार आई तब पचास हजार करोड़ कर, करोड़ कर्जा रहा है, आज दो हजार करोड़ कर्जा है, दो लाख हजार करोड़ कर्जा है भारत पर।
हाँ, दो लाख दो लाख हाँ। हम्म
मोदी सब बेच दे रहे, आगे आगे आ जाएगा तो संविधान भी नाश कर देगा, ये ये गरीबों को बिल्कुल खत्म कर देगा।
ये बताइए, क्या लग रहा है कि किसान नौजवान सब परेशान हैं, फिर भी बार बार मोदी जीत कर क्यों आ जा रहे हैं?
सब परेशान। अरे ई वी एम बेईमानी करता है।
नहीं, वो तो थोड़ी बहुत बेईमानी कर लेते, इस बार ऐसा नहीं होगा,
पूरी पूरी थोड़ी नहीं पूरी है।
इस बार नहीं हो पाएगा।
इस इस बार नहीं हो पाएगा, इस बार
ई वी एम पर मुस्तैद रहेंगे कार्यकर्ता।
यार समाज चाहती जौन दूध पी पी खड़ा रही हूँ तो अब तोते होते चाचा का भाषण सुने हो कि नहीं?
मुस्तैद रहेंगे।
हाँ,
चाचा जी ने कहा था जो उसमें तोते घुसे थे ना, अगर तोता घुसने की कोशिश करेगा तो दोबारा तोता बाहर नहीं निकल पाएगा, वो चुनाव के बाद ही बाहर निकलेगा तोता। इस बार तोते नहीं घुस पाएंगे। इस बार समाजवादी का जो कैंडिडेट एजेंट वो मजबूती के साथ मुस्तैद हैं। और रामगोपाल चाचा ने भी सूत्र समझे, सब लोग जानते हैं, जो इस बार एजेंट बनेगा वो बाहुबली बनेगा। अगर लड़ाई से लड़ाई लड़ी जाएगी तो समाजवादी उसमें पीछे नहीं हटेंगे।
किसान तो बहुत नाखुश है सर, इससे, इस गवर्नमेंट से तो बहुत नाखुश है, कोई काम की नहीं है।
नाखुश है।
जानवर इतने इफरात हैं कि जान आदमी खेत ताके कि घर ताके।
तो आप जवान आदमी हैं, ये बताइए क्या आमदनी घट रही है, प, परिवार चलाना मुश्किल हो रहा है, मियाँ बीवी में झगड़े बढ़ रहे हैं, परिवारों में झगड़े बढ़ रहे हैं
वो तो होना ही है, सिंपल सी बात है।
जी।
और जब नौकरी नहीं मिलेगी, कहीं रोजगार नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे लोग? पढ़े लिखे लोग ऐसे घूम रहे हैं डिग्री लेके, और पेपर पहले ही सब सारे लीक हो जाते हैं।
क्या परिवारों में विवाद इसलिए बढ़ रहा है कि महंगाई बढ़ रही है, आपसी झगड़े बढ़ रहे हैं?
सर मुद्दा तो वैसे महंगाई का भी है, लेकिन हमारे यहाँ उन्नाव से जो साक्षी महाराज जी सांसद हैं, उन्होंने अनारकली की तरह अपने आप को दस साल में कैद रखा है, जो अपने आप को चुनवा के रखा था।
हाँ,
कहीं कोई घटना हो जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, कहीं कोई दुर्घटना हो जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, किसी खेतों में आग लग जाए समाजवादी लोग पहुंचते हैं, कहीं बे, गरीब बेटियों की शादी करानी है वहाँ समाजवादी लोग पहुंचते हैं। तो हम लोगों का इनको सिर्फ पगड़ी बांध के घूमने का घूमने के लिए वोट दिया था।
ये सवाल बड़ा है। तो ये बताइए कि लेकिन वोट तो पड़ रहा है योगी मोदी पर
योगी मोदी वो अलग की बात है, लेकिन इस बार जनता योगी से भी नाखुश है और मोदी से भी नाखुश है, इसलिए लोकसभा का चुनाव समाजवादी और गठबंधन के पक्ष में होने जा रहा है।
होने जा रहा है। आप सब जानते हैं कि janjwar का खर्च आपके जन सहयोग की बदौलत चलता है। आप भी जन सहयोग में शामिल हों और आज़ाद और स्वतंत्र पत्रकारिता को बनाए रखने के हमारे इस महाअभियान में शामिल हों। हमें इंतजार रहेगा आपके सहयोग का, क्योंकि आपका सहयोग ही हमारी मजबूती का सबसे ताकतवर रास्ता है। धन्यवाद साथियों। जनज्वार, जनता की मीडिया।